नमस्कार दोस्तों, मैं हूं sureshsihag और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Khet Kisan Jhunjhunu। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं तरिया ककड़ी के ऊपर। हमारी जो तरिया ककड़ी है वो आज 70 से 75 दिन की हो गई है और उसमें हमने 3 से 4 हार्वेस्टिंग कर ली है, लेकिन अभी जो है उसकी कंडीशन में थोड़ा सा बदलाव आने लगा है और प्रोडक्शन भी थोड़ा धीरे धीरे अब कम होता जा रहा है। तो ऐसी अवस्था में अगर आपकी ककड़ी 3-4 हार्वेस्टिंग करने के बाद में इस तरह की आपको भी दिक्कत आती है तो उसके अंदर क्या करना है, कौन सा खाद डालना है और कौन कौन सी हमें सावधानियां बरतनी है, वो इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं sureshsihag और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Khet Kisan Jhunjhunu। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे क्वालिटी वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारी तरिया ककड़ी, और आपने भी अगर लगा रखी है तरिया ककड़ी, और अगर तरिया ककड़ी की आप खेती करते हैं तो आप अगर 4 से 5 अगर आपने ककड़ी में हार्वेस्टिंग कर लेंगे तो कंडीशन कुछ इस तरह की हो जाती है, क्योंकि इतना सारा माल निकलने के बाद हम खुराक वगैरह जो है वो पहले पहले दे देते हैं। जैसे जितने भी जो हमारी खुराक होती है एन पी के उन्नीस उन्नीस, बारह इकसठ जीरो, तेरह जीरो पैंतालीस, जितने भी खुराक को या और अन्य माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वगैरह जितने भी होते हैं वो हम पहले पहले डाल देते हैं। और उसके बाद में हमारा करीब, अगर मेरा आइडिया सही है तो एक बीघा में इस कंडीशन में हमारी तरिया ककड़ी से करीब 15 से 16 क्विंटल माल निकल चुका होगा। और इतना माल निकलने के बाद में मतलब जितने में हमारा जो हार्वेस्टिंग होता है, माल निकलता है, वो सारा जितना भी हम खाद डालते हैं वो सारा निकल चुका होता है इस कंडीशन में। तो इस समय हमारी तरिया ककड़ी को विशेष खाद और इस माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत रहती है। तो आगे हम कौन सा खाद और कौन सा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वगैरह जो भी इसके अंदर अभी क्या डालने वाले हैं दोस्तों, वही फर्टिगेशन और वही खाद मतलब जो भी हम डाल रहे हैं वो आपको मैं लाइव दिखाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि अभी हम अपनी ककड़ी में फर्टिगेशन का कार्य कर रहे हैं तो वो आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूं। चलिए हमारे ड्रिप सिस्टम की ओर आपको ले चलता हूं। तो इस वक्त जो हम अपनी ककड़ी में जो खुराक चढ़ा रहे हैं वो दो खुराक एक साथ चढ़ा रहे हैं। और इस वक्त हमारी ककड़ी को दो कौन कौन सी खुराकों की ज़रूरत है वो आपको दिखाऊंगा मैं। ये हम पहला तो ले रहे हैं बारह इकसठ जीरो और ये हमें इफ़को कंपनी का मिला है। इससे पहले जो हमने लिए थे वो मल्टीप्लेक्स के लिए थे और अभी हम इफ़को का दे रहे हैं। और दूसरा इसके साथ सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है ये देखिए आप, ये हम दे रहे हैं फेरस 17% यानी आयरन, ठीक है। आयरन का काम इसमें सबसे ज़्यादा ककड़ी हो तो आयरन हमारी ककड़ी हुई, कुकुम्बर जैसे खीरा हुआ, इन जैसी सब्जियों में आयरन का काम सबसे महत्वपूर्ण होता है और ये हमें ज़रूर देना चाहिए। ख़ास तौर पर जो 2-3 तुड़ाई अगर हमारी ककड़ी की हो गई तो हमें आयरन ज़रूर चढ़ा देना चाहिए। और आयरन से क्या होता है, हमारे पौधे को ककड़ी को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, काकड़ी हो या खीरा हो एक ही चीज़ है, दोनों में बराबर देना चाहिए। और इसमें आयरन की मात्रा अगर हमारी ककड़ी को बढ़ेगी तो वो हरा भरा रहेगा और, और ज़्यादा फ्रूटिंग उसमें आने को आपको देखने को मिलेगी। तो हम अभी इसमें काम में ले रहे हैं। तो इन दोनों खुराक से क्या होगा दोस्तों, हमारी जो ककड़ी है वो 15 से 20 दिन और ज़्यादा ग्रो करेगी। और 15-20 दिन तक और ज़्यादा ग्रो करेगी तो पता आपको 15-20 दिन तक हमें और ज़्यादा प्रोडक्शन इसमें मिलता रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर करके अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिए।